नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, आपका एक डाउट और क्लियर करने के लिए हम आ गए हैं। आपका डाउट ये है कि सर कौन से पेनों से लिखा जाए, कौन से कलम का प्रयोग किया जाए बोर्ड परीक्षा के दौरान। तो आइए आज हम आपको सभी चीजों को क्लियर कर देंगे कि स्केच से लिखना है, मार्कर से लिखना है, काहे से लिखना है। और मार्कर तो कतई भूल कर भी न ले जाना बोर्ड परीक्षा में। क्यों नहीं ले जाएँगे मैं आपको बता रहा हूं। देखो, मार्कर में जब भी आप लिखेंगे, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं मार्कर की, ठीक है, हम बात कर लेते हैं किसकी, मार्कर की, ठीक है। थोड़ा सा कलर चेंज करेंगे हम। हाँ, अगर हम बात करते हैं मार्कर पेन की, तो हमेशा याद रखिए प्लास्टिक की वस्तुओं पर मार्कर पेन का प्रयोग किया जाता है, परीक्षा में नहीं। इसलिए मार्कर पेन लेकर के परीक्षा में कदाचित नहीं जाना है। मार्कर पेन वर्जित है। अगर आप मार्कर पेन से इधर लिखते हैं तो परीक्षा की कॉपी के उस साइड में पूरा पेज, पेज खराब जाएगा और तीसरे पेज तक भी उसकी इंक जा सकती है, क्योंकि उसमें ऐसा द्रव पदार्थ, ऐसा केमिकल होता है कि वो आपके पेज को खराब कर सकता है। इसलिए मार्कर आपको नहीं ले जाना है। मार्कर दस रुपए के आसपास आता है, आपको ले क्या जाना है, दो रुपए वाला एक लग्जर करके आपका आता है स्केच पेन, ठीक है, स्केच पेन आता है, उस स्केच पेन को आपको ले जाना है और इसका प्रयोग मात्र आपको हेडिंग, हेडिंग्स डालने में करनी है। हेडिंग्स में आपका, आपको आपके स्केच पेन का प्रयोग करना है और किसी पेन का प्रयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्केच पेन प्रश्नोत्तर संख्या डालने में प्रयुक्त करें तो ज्यादा बेहतर है। स्केच पेन मोटी हेडिंग्स यानी कि बड़ा शीर्षक लिखना हो, जैसे निबंध का शीर्षक लिखना हो तो स्केच पेन का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे मैं आपको अभी कॉपी दिखा रहा हूं, जैसे यहां पर आप देख सकते हैं खंड का डाला गया है, ठीक है। यहां पर आप स्केच पेन का प्रयोग किस लिए करेंगे, मात्र खंड का डालेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या डालेंगे और काखा गाघा अंगा डाल देंगे। यहां पर आप स्केच पेन का प्रयोग कर सकते हैं। बाकी आप और कहां स्केच पेन का प्रयोग कर सकते हैं, चलिए वो भी हम क्लियर कर लेते हैं। अब जैसे आपको यहां पर है प्रश्नोत्तर संख्या डालनी है तो आपने स्केच पेन का प्रयोग किया, ठीक है, लेकिन यहां पर अगर आपको यह भी लिखना होता तो आप लिख सकते हैं। मोटी हेडिंग्स हमने बताया, मोटी हेडिंग्स का आप, को लिखने के लिए आप स्केच का प्रयोग कर सकते हैं। और ये वाली जो हेडिंग्स डालें इनमें भी आप स्केच का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन यहां पर थोड़ा ज्यादा आपका बोल्ड हो जाएगा जो देखने में अच्छा नहीं लगेगा। तो यहां पर एक ब्लैक डार्क पेन, मैं क्या बता रहा हूं, ब्लैक मोटा पेन जिसकी रिफिल, जिसका पॉइंट थोड़ा सा मोटा चले, बोल्ड चले, ऐसा ब्लैक जिनसे आप ये हेडिंग्स डाल लेंगे, ठीक है। तो ब्लैक पेन जब भी खरीदें थोड़ा सा बोल्ड चलता हो वो वाला खरीदें। बोल्ड पेन जब आप खरीदेंगे तो उससे जो बीच में आप हेडिंग्स डालेंगे या कोटेशन लिखेंगे तो वो बेहतर आपको दिखाई देंगे और बेहतर लगेंगे और थोड़ा सा सुंदरता आपके कॉपी की बढ़ा देंगे। ठीक है, चलिए अब आगे हम बताते हैं आपको और कहां पर आपको स्केच पेन का प्रयोग करना है। अब देखिए इस प्रकार भी आप स्केच पेन का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आपने रश्मिरथी खंड काव्य लिख दिया, कर्ण का चरिचित्रण लिख दिया, प्रश्नोत्तर संख्या लिख दिया, लेकिन ध्यान रहे इनमें आप स्केच पेन का प्रयोग ना करें। हालांकि मना नहीं किया गया है आपको, मना नहीं किया गया है, लेकिन आप इसमें स्केच पेन का प्रयोग ना करें, बेहतर रहेगा, क्योंकि आप यहां पर बोल्ड ब्लैक पेन का प्रयोग करें और बाकी तो ब्लू पेन। और की, कलर की बात अगर हम करें, अब हम बात कर लेते हैं कलर की, ठीक है। अब हम बात करते हैं किसकी, कलर की। तो चलिए अब हम कलर की बात करते हैं, कलर कितने होने चाहिए। तो आपको हमने स्केच पेन का प्रयोग बता दिया है कहां कहां करेंगे। कलर आपको मात्र दो लेने हैं, एक तो ब्लू और दूसरा ब्लैक। इसके अलावा तीसरे कलर का प्रयोग आपको बोर्ड की कॉपी में नहीं करना है, ना तो ग्रीन का, ना तो आपको रेड का, तो रेड का तो कतई वर्जित है। तो ब्लू और ब्लैक दो ही कलर का प्रयोग करना है, ठीक है। अब बात हम कर लेते हैं, क्या लोग बच्चे प्रश्न पूछते हैं क्या सर आ, जो ब्लू ब्लैक इस्तेमाल करेंगे या डॉट होना चाहिए या फिर जेल होना चाहिए। देखो डॉट और जेल ये मायने नहीं रखता है। कुछ बच्चे कहते हैं मैं फाउंटेन पेन से लिखूं क्या? फाउंटेन पेन मतलब ज्यादा जो ब्लर कर देता है, ज्यादा जो इधर उधर धब्बे बना देता है, उस पेन से आप कभी भी ना लिखें। और आप ध्यान रहें, कुछ बच्चे निब वाले पेन का प्रयोग करते हैं, निब वाला पेन आता है, जैसे आप जानते हैं निब वाला पेन ऐसे होता है ना, ऐसे होता है निब वाला पेन, आप याद, आपको डिजाइन पता है। यहां पर एक पॉइंट, तो जिसमें इंक या कार्ट्रिज पड़ता है और निब वाला पेन होता है, उसका भी प्रयोग ना करें। विकास, अगर आप उसका प्रयोग करते हैं तो कभी ना कभी वो गड़बड़ कर सकता है और आपकी कॉपी पर इंक के बहुत सारे धब्बे बना सकता है, इंक उगल सकता है, एक साथ बहुत सारी इंक उगल सकता है। अगर बात हम करते हैं जो लग्जर पेन आता है, जो दस रुपए के आसपास व्हाइट कलर का पेन आता है, जिसको, जिस पर लग्जर लिखा होता है, कभी-कभी उसको लोग पायलट भी बोलते हैं, जिसमें स्केच जैसा पॉइंट होता है, उस पेन की अगर हम बात करें, कुछ बच्चे उस पेन का प्रयोग करते हैं, करिए, अगर आपकी राइटिंग उससे बेहतर बन रही तो आप करिए, लेकिन ध्यान रहे उस पेन के प्रयोग से अगर कहीं आपके हाथ में पसीना आता है और उस पेन का प्रयोग करते हैं और आपके हाथ में जब आप लिखते समय यहां पर अगर आपका थोड़ा सा पसीना आ गया या कहीं थोड़ा सा गीले हाथ आपके हो गए, आपके हाथों में द्रव आ गया, तो क्या होगा, फिर वो आपके जहाँ पर आप हाथ रखेंगे और थोड़ा सा लिखेंगे ऐसे ऐसे करके, तो नीचे आपके थोड़ा सा वो ब्लर होने लगेगी इंक वो, इसलिए उसका प्रयोग बहुत ही ना करें तो अच्छा है। बाकी अगर करना है आपको तो उसको आज से ही खरीद लीजिए, अभी से 10 दिन परीक्षा के पहले खरीदिए और उससे बहुत सारा लिख डालिए, उसकी आधी इंक खत्म कर दीजिए, तब वो हल्का सा सूखा सूखा उसका पॉइंट हो जाएगा, तब आप उसका प्रयोग करें तो बेहतर रहेगा। यही बात आप स्केच में कीजिए। स्केच आपको परीक्षा के 4 दिन पहले, 5 दिन पहले खरीद लेने हैं और स्केच को थोड़ा सा चला लेना है, दूसरी चीजें लिख लेनी है, ताकि स्केच की जो इंक है हल्का सा सूखी हो जाए, थोड़ा सा ड्राई हो जाए, नहीं तो वो ज्यादा लिक्विड में आती है, लिक्विड मतलब ज्यादा वो द्रवित होती है तो वो ज्यादा बहाव करती है इंक का, इसलिए उसको पहले ही उसको घिस लें। पहले जो भी पेन लें, नए पेन तुरंत लेकर के एग्जाम में नहीं जाना है आपको कि आज ही गए दुकान पर खरीदा और आज ही लिखने लगे। उससे क्या होता है, कभी-कभी पॉइंट जो है उसके घिसते नहीं है, पॉइंट उसके अच्छे से नहीं चलते हैं। पहले जिन पेनों का प्रयोग आपको करना है, अब आप तलवार, अभी युद्ध लड़ना हो आपको तलवार लेके जाना है तो तलवार की धार को कब पैनी करेंगे? जब युद्ध के मैदान में होंगे? नहीं, तलवार की धार को पहले से पैना कर लेना है, तेज कर लेना है। तो तलवार की धार की तरह ही आपके पेन वो हथियार हैं। एक पेन जो है ऐसे ऐसा हथियार है जिससे दुनिया को बदला जा सकता है। पुस्तक और पेन एक ऐसा हथियार है, एक पावरफुल वेपन है, एक पावरफुल, एक शक्तिशाली हथियार है जो आपके हाथों में है। आप इनसे, इनको लेकर के पूरा युग, पूरा समाज, पूरा देश बदल सकते हैं, पूरा राष्ट्र, पूरा विश्व बदल सकते हैं। ये आपके हथियार, इसलिए हथियारों को पहले ही आपको घिस लेना है। मैं बात कर रहा था किसकी? मैं बात कर रहा था जेल पेन की। जेल पेन से अगर आपकी राइटिंग बनती है तो बेहतर है, लेकिन थोड़ा सा अच्छी कंपनी का जेल पेन लीजिए ताकि आपका वहाँ पर दिक्कत ना करे। उसको भी पहले से चला के रखिए, ठीक है। 10% इंक जरूर हर, हर पेन की खर्च कर लीजिए, ठीक है, ताकि वहाँ पर ज्यादा दिक्कत ना आए, परीक्षा में कॉपी लिखते समय इधर उधर घिसना ना पड़े, बेहतर है। डॉट पेन सर्वाधिक अच्छे रहते हैं। अगर डॉट पेन से आपकी राइटिंग बनती है तो आप डॉट पेन ले सकते हैं। डॉट पेन लीजिए, आराम से डॉट पेन का सर्वाधिक प्रयोग कर लें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि डॉट पेन स्मूथली चलते हैं, बहुत चिकने, हल्का सा चिकने टाइप में चलते हैं, स्मूथली चलते हैं, बढ़िया सा, ठीक है। रही बात कंपनी की, कौन सी कंपनी का पेन लेना है आपको, कंपनी कोई नहीं, जाइए दुकान पर लिखकर देखिए, जिससे थोड़ा सा आपको लिखने में थोड़ा सा कंफर्टेबल महसूस हो कि हम इससे लिखेंगे तो बहुत अच्छा कर लेंगे, बेहतर लिख लेंगे, तो आप उस पेन को ले लीजिए। बाकी ब्लू और ब्लैक दो प्रकार के ही कलर यूज करने हैं। स्केच भी आप ब्लू का यूज कर सकते हैं, ब्लू स्केच यूज कर सकते हैं, लेकिन ब्लैक ही यूज करें तो ज्यादा बेहतर है, जैसा कि मैंने आपको अभी कॉपी में दिखाया है, ठीक है।
एक बार फिर से मैं दिखाता हूं, ये जैसे है तो यहाँ पे आपको देखो, यहाँ पर आपको ब्लैक स्केच इस्तेमाल किया आपने, फिर यहाँ ब्लैक पेन से, ब्लैक बोल्ड पेन से आप हेडिंग डाल दिए और ब्लू पेन से ये सारी चीजें लिख दी। बाकी किसी कलर का प्रयोग आपको नहीं करना है। अगर आप अन्य कलर का प्रयोग करते हैं तो कॉपी में चार चांद तो लगा देंगे, लेकिन वो चांद गंजी भी हो सकती है, ठीक है। इसलिए चार चांद लगाने की कोशिश में आप फालतू का दिमाग ना लगाएं, फालतू का टाइम वेस्ट ना करें। बाकी आप कलाकारी दिखाना दिखाइए। फूल पत्तियों से अंक नहीं मिलते, मैं फिर वही बात दोहराऊंगा, फूल पत्तियों को सजाने से अंक नहीं मिलते, कॉपी में सही उत्तर सजाने से ही अंक मिलते हैं, सही उत्तर लिखने से ही अंक मिलते हैं। और ऐसा सही उत्तर जो, जो क्या हो, बिल्कुल बिल्कुल अच्छी तरह से लिखा गया हो, एक गुलदस्ते की तरह सजाया गया हो, उसको सजाना नहीं, बस पढ़ने में हर एक शब्द आ रहा हो, यही बेहतर है आपके लिए। अब हम थोड़ा सा एक और बात कर लेते हैं एग्जाम को लेकर के। बच्चे कहते हैं कि ज्योमेट्री बॉक्स ले जा सकते हैं, ज्योमेट्री, ज्योमेट्री, ठीक है, ज्योमेट्री बॉक्स, ठीक है, जियोमेट्री बॉक्स ले जा सकते हैं, नहीं जा सकते, नहीं, मैं कहूंगा जियोमेट्री बॉक्स नहीं जाता है। आपको पटरी प्रकार की आवश्यकता है, चांदे की आवश्यकता है, और तो आप वो एक पारदर्शी थैली आती है, पारदर्शी थैली बैग आता है जिसमें आप पेन ले जा सकते हैं। प्रवेश पत्र वगैरह आपके जो हैं थोड़ा सा उसको लेमिनेट करवा लीजिए ताकि जो है इधर उधर वो गीले ना हो। आपके सारे परीक्षा के छह सात आठ दिन जो आपके पेपर होते हैं उसमें वो बेहतर बना रहे, ठीक है। तो आप प्रवेश पत्र को समुचित रूप से एक फोटोकॉपी भी करवा लीजिए, और दूसरा आप प्रवेश पत्र को लेमिनेट करवा लीजिए दस रुपए खर्च करके, तो ज्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि वो सुरक्षित रहेगा, वरना आपका इधर उधर कचरा होने का डर रहता है। ज्योमेट्री बॉक्स ना ले जाएं, आपको स्केल की जरूरत है, बड़ी वाली स्केल लें। हमेशा बारह इंच की जो बड़ी वाली स्केल आती है, लगभग दो बीता भर की, वो बारह इंच की ही होती है, तीस सेंटीमीटर मुझे जैसा अनुभव है, तो बड़ी वाली ही स्केल लें ताकि एक बार में ही रखें और हाशिया खींच दें। अगर कॉपी में हाशिया खींचे हुए हैं, हाशिया जानते हो किसे कहते हैं? हाशिया, ये जो लाइन ये वाली जो है, अगर ऑलरेडी कॉपी में खींची हुई है तो आपको इधर इधर खींचने की जरूरत नहीं है, इधर खींची हुई है तो खींची रहने दो। हल्का सा यहां से कॉपी को फोल्ड करके एक निशान बना लो, थोड़ा सा फोल्ड करके फिर सीधी कर लो ना, कॉपी को फोल्ड किया फिर सीधी कर लिया, जो निशान बन गया, थोड़ा सा लाइन ना खींचो। लेकिन अब देखो हमने यहां पे देखो कॉपी कैसे लिखी गई है, कॉपी की अब ये इतनी कॉपी छोड़ी गई, ठीक है, लेकिन लाइन कहां से है? लाइन यहां से है। अब क्या यहां से लिखा गया? नहीं लिखा गया। तो ये तरीका है लिखने का कि थोड़ा सा यहां से भी आप दूर, यहां से थोड़ी सी दूरी बना लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो रही यही बात हम पेन की कर रहे थे, तो पेन आपको मार्कर कभी भूल कर मत ले जाना एग्जाम में, और ले भी जाना तो उससे लिखना मत कुछ, मार्कर से कुछ मत लिखना। जो भी आप स्केल ले जाएं एकदम साफ सुथरा हो, इस स्केल पर चिन्ह वगैरह ना हो। आप अपने आसपास की जगह को जाकर के चेक करें और और क्या करें, अपने जेबों में भी चेक करें, अपनी बेल्ट वेल्ट लगा के ना जाएँ, जूते वगैरह पहन के ना जाएँ, क्योंकि इतनी गर्मी भी, इतना जाड़ा भी नहीं हो रहा है, गर्मी ही होगी, तो जूते वगैरह ना पहने, मतलब मोजे जूते जिनको शॉक्स एंड शूज कहते हैं उनको मत पहने। आप चप्पल पहन के जाएँ, स्लीपर पहन के जाएँ, कोई दिक्कत नहीं, चप्पल सैंडल पहन सकते हैं जो ओपन होते हैं तो बेहतर है, क्योंकि वहाँ पर निकलवाते हैं फिर मतलब कोई नहीं रहता। दिक्कत यही है कि वहाँ आपसे कहेंगे निकाल के आओ, निकाल के आओ, निकाल के आओ, तो अब टाइम मतलब यही तो है, उठा बैठकी लगाना है, इधर से उधर निकालना है, पहनना, तो क्या मतलब है। बार बार पानी पीने की कोशिश ना करें, आप परीक्षा में डूब के लिखें, और जो भी आपको वॉशरूम वगैरह जाना है परीक्षा के पहले ही चले जाइए, आप हल्के होना हल्के हो लीजिए, जो भी है परीक्षा के पहले ही आप कर लीजिए, साफ सुथरा अपना स्वास्थ्य बना के जाइए और सुपाच्य भोजन कीजिए ताकि सुबह सुबह दिक्कत ना हो हाई स्कूल के बच्चों के लिए। और इंटर वाले तो वो सब कंप्लीट करके ही दो बजे पहुँचते हैं ना, तो कुछ इंटर वालों का सुबह भी होता, तो सुबह जो जाएं तो बेहतर माइंड से जाएं और, और ये मतलब बिल्कुल फ्रेश होकर के ही जाएं। फ्रेश होकर जाएंगे तो वहां डिस्टर्बेंस नहीं होगा किसी प्रकार का, कि एक लघु शंका दीर्घ शंका की वो दिक्कत नहीं होगी। तो सुबह सुबह तैयार होके जाना है, फ्रेश होके जाना, मूड फ्रेश करके जाना, कोई भी मूड खराब हो उसको खराब मत रहने देना, अच्छा मूड बना के जाना और ये सोच के जाना मैं बेहतर करके आऊंगा। तो पेनों का प्रयोग हम बता रहे थे, जेल और डॉट, जिससे आपकी राइटिंग बनती है, जिससे आप अच्छा लिख पा दें करें। बस आप सफाई का ध्यान रखें, कॉपी में गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, मतलब कॉपी में दाग धब्बे पॉइंट वगैरह इंक वगैरह नहीं। हालांकि अंक नहीं कटते हैं, ऐसे थोड़ी होता है कि अंक काट लिए एक इंक की बूंदी पड़ गई, इसमें अंक वंक नहीं कटते हैं, है ना। और कोई डाउट होगा तो आप कमेंट कर देना, तो मैं कोशिश करूंगा कि कमेंट अगर निगाह पड़ी तो मैं जरूर उसका जवाब दूंगा, ठीक है। तो अब कोई डाउट मुझे लगता है नहीं बचा है आपको पेन के प्रयोग को लेकर के। पेन हमने बताया ब्लू और ब्लैक दो लेने हैं, एक स्केच लेना है और हमेशा डबल पेन लेके जाएं। मैं तो हमेशा डबल पेन लेके जाता था, ब्लू और ब्लैक दो दो लेके जाता था, एक जे, दो जेल लेके जाता था, दो डॉट लेके जाता था, जिससे मैं लिखने लगता था, राइटिंग जिससे अच्छी बनने लगती थी, कॉपी खिलने लगती थी, मैं लिखने लगता था। हाँ, बस ये ध्यान रखना कि कलर एक ही हो पेन का, कलर बार बार मत चेंज करना। एक क्वेश्चन में तो एक ही कलर का, मतलब कुछ आ, मतलब थोड़ा सा डिफरेंट ब्लू आते हैं ना, हल्का सा, तो कॉपी में ऐसा ना करें कि एक बार डार्क ब्लू फिर एक हल्का ब्लू, ये ना है। तो आपको एक ही पेन का प्रयोग करना है, वो खराब जाता दूसरे पेन का प्रयोग कर सकते हैं। हाँ, ये बड़ा प्रश्न है आपके लिए कि अगर वो पेन खराब जा रहा है पहला जिससे आप लिख रहे हैं और उससे थोड़ा सा डिफरेंट है आपका अगला पेन, उसकी उसका कलर हल्का सा ब्लू ब्लू है, दोनों ब्लू हैं लेकिन उसका हल्का सा डिफरेंट ब्लू है, तो भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई परेशानी नहीं है, आपका चेक हो जाए। बस आप किसी अन्य कलर का प्रयोग ना करें, ब्लू से लिख रहे हैं तो ब्लू का ही प्रयोग करें, है ना। ब्लू ब्लैक, जो ब्लू ब्लैक ही का ही का ही प्रयोग करना है ना, तो उसमें कुछ पूछने की बात ही नहीं है, ब्लू ब्लैक ही आप ले जाना है। डॉट जेल जो भी आपकी राइटिंग बनती है तो डबल डबल लेके जाना है, और स्केच जो घिसा हुआ हो, पेन सारे घिसे हुए हो, मतलब लिख के पहले से ही उनको देख दाख के जाना है कि वहाँ मत उनको घिसना कि ये नया लेके आना है, नया मत लेके जाना, दो चार दिन पहले ही खरीद के लिख, उनसे दो दो चार चार लाइनें उससे आप एक्सरसाइज करके ही तभी जाना, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।